हाय दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि Redmi 6a को फ्लैश कैसे कर सकते हैं। Redmi 6a का जो सीपीयू है वो MediaTek का सीपीयू है। यहाँ जो इसमें प्रॉब्लम थी Redmi 6a में, ये hang on logo था, तो ये इससे आगे नहीं बढ़ रहा था। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले इसमें जो ट्राई की थी वो फ्लैशिंग ही ट्राई की थी। तो इसको कैसे क्या करना है फ्लैशिंग, तो इसके लिए हमको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे चलना पड़ेगा। प्रोसेस से आप अपना Redmi 6a downgrade भी कर सकते हैं। तो इस प्रोसेस के लिए हमको दो टूल चाहिए, एक UMT का MTK और दूसरा हमें चाहिए MCT MediaTek bypass tool. सबसे पहले हम काम करेंगे, हम फ्लैशिंग में जाएंगे तो यहाँ से Xiaomi का ऑप्शन चुन लेंगे, यहाँ से 6a का ऑप्शन चुन लेंगे। लोड स्केटर पे हमें क्लिक करना है और यहाँ पे टिक रखेंगे हाई स्पीड पोर्ट को। यहाँ से हम स्केटर फाइल चुन लेंगे। सबसे पहले आप देख लीजिए मेरा वर्जन कौन सा है, यहाँ पे 11.0.5 है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, इमेज पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं स्केटर लोड कर देता हूँ। फ्लैशिंग के दौरान कोई भी एरर ना आए तो इस फ्लैशिंग में हमें एक फ़ाइल को अनटिक करना पड़ेगा, इस कास्ट फाइल को। तो इसके बाद मैं फ्लैशिंग पे ओके कर देता हूँ। ओके करने से पहले मैं MCT tool में जाता हूँ, यहाँ पे मुझे बाईपास पे क्लिक करना पड़ेगा। तो फ़ोन को कैसे कनेक्ट करना है, फ़ोन को पावर ऑफ करना है और वॉल्यूम अप डाउन प्रेस करना है। यहाँ से आप देख सकते हैं तो मेरा यहाँ से बाईपास हो गया। अब मैं यहाँ पे फ्लैश कर देता हूँ। मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही थी, तो MCT tool से मेरा बाईपास नहीं हो रहा था। तो यहाँ पे जब waiting for devices in broom mode, तो इसके बाद मेरा डिवाइस डिटेक्ट होना चाहिए था, लेकिन मेरा नहीं हुआ। तो वही एरर मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, इसको मैंने ठीक कैसे किया। आपको ध्यान रहे, किसी के लिए MCT tool काम करता है यहाँ पे, किसी के लिए नहीं करता है। मेरे केस में तो इसने नहीं किया। आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर इसने काम किया तो ठीक है, अगर नहीं तो आप UMT से भी डायरेक्ट कर सकते हैं, कोई एरर आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी भी इसने कुछ नहीं दिखाया। MCT से मैंने बाईपास करके देखा था तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बाईपास हो भी गया था, लेकिन फिर भी अब यहाँ पे कुछ शो नहीं कर रहा है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं आगे मेरा MCT crash हो जाएगा और मैं अपने फ़ोन को डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसने नीचे एरर शो किया, device not found time out. तो इसी के साथ मेरा यहाँ पे MCT tool जो MediaTek bypass tool है वो मेरा क्रैश हो गया। इसको मैंने क्लोज़ नहीं किया, ये खुद क्रैश हो गया। तो यहाँ से मैं काम करता हूँ, मैं दोबारा से फ्लैश पे कर देता हूँ और फ़ोन को मैंने एक बार ही डिसकनेक्ट कर दिया। वॉल्यूम अप डाउन मैंने प्रेस करके रखा है तो USB में यहाँ पे लगा देता हूँ। आप कंप्यूटर स्क्रीन पे देख सकते हैं नीचे।
तो आप देख लीजिए मेरा मेरी जो फ्लैशिंग प्रोसेस है Redmi 6a की स्टार्ट हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपको अगर ऐसे ही वीडियोस पसंद है तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। वीडियो लंबा ना हो और आपको भी कोई प्रॉब्लम ना हो, इस वजह से मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा आसान रहे। आप यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ी जो फ्लैशिंग है वो थोड़ी तेज़ हो रही है क्योंकि मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया यहाँ पे। इस फ़ोन में एरर था कि ये hang on logo था, तो मैं सबसे पहले इसमें मैंने फ्लैशिंग ट्राई की थी तो मेरा ये फ्लैशिंग से हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि flashing done, disconnect cable and power on phone. यहाँ पे मैं एक बारी बैटरी को निकाल के दोबारा से लगा देता हूँ और फ़ोन को मैं ऑन करने की ट्राई करता हूँ। ये यहाँ पे मेरा फ़ोन ऑन हो गया। मैं इसमें केबल लगा देता हूँ चार्जिंग के लिए। अब इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा। मैं यहाँ पे मैं थोड़ा सा वीडियो को और फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। फुल फ्लैशिंग करने के बाद फ़ोन का जो बूटिंग टाइम रहता है, फर्स्ट बूटिंग टाइम, वो थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है। इसी वजह से मैंने इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारी चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो फाइनली मुझे लग रहा है कि 10-15 मिनट के बाद मेरा फ़ोन ऑन हो गया। मेरे लिए तो ये प्रोसेस काम कर गई, अगर आपके लिए भी काम कर देती है प्रोसेस तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।